नमस्कार, आप देख रहे हैं AB STAR NEWS. मैं हूं आपके साथ सपना वर्मा। वक्त हो चला है बॉलीवुड धमाल का। बॉलीवुड धमाल जहां हम आपको बताते हैं बॉलीवुड से जुड़ी कुछ लेटेस्ट और चटपटी गॉसिप्स के बारे में। खबर soha ali khan से जुड़ी है। दरअसल दोनों एक्टर किसी तरह से आज बाल-बाल बच गए। एक्सीडेंट दोनों के साथ एक्सीडेंट का हादसा होने से बच गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक्टर कुणाल खेमू और उनकी पत्नी soha ali khan दोनों ही हादसे का शिकार होने से बाल-बाल बचे हैं। दरअसल ये कपल अपने बच्चों के साथ सुबह-सुबह नाश्ते पर जा रहा था। इस दौरान एक कार चालक ने उनकी कार को पहले तो ओवरटेक किया और फिर उनके कार के सामने अपनी कार रोक ली और जिस वजह से एक बड़ा हादसा होने से रह गया। एक्टर ने इस वाकया की जानकारी अपने इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए लिखा कि आज सुबह 9 बजे मैं अपनी पत्नी और अपने बच्ची और अपने पड़ोसियों के साथ नाश्ते के लिए जा रहा था। जुहू में इस कार ड्राइवर का ड्राइवर बहुत ही वाहियात तरीके से गाड़ी चला रहा था। वो मुझे ओवरटेक करके आगे आया और इसके बाद अचानक मेरी गाड़ी के ब्रेक लगा दिए। इसके चलते हम सभी की सुरक्षा जोखिम में पड़ गई। मुझे तुरंत ब्रेक मारना पड़ा ताकि एक्सीडेंट ना हो। ये हम सभी के लिए सदमे जैसा था। कुणाल खेमू ने आगे कहा कि मेरे गाड़ी में बच्चे भी थे। वो गाड़ी से उतरा और मेरे साथ बदतमीजी करने लगा। उसने मुझे गालियां भी दी, जबकि वो देख रहा था कि गाड़ी में महिलाएं और बच्चे भी हैं। जब मैंने ये पूरा वाक्य अपने मोबाइल में शूट करना चाहा तब वो गाड़ी में बैठकर चला गया। मैं मुंबई पुलिस से इस मामले की जांच चाहता हूं। बॉलीवुड एक्टर जॉन अब्राहम की मूवी को लेकर सोशल मीडिया पर उनके फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। इसको लेकर उनकी मूवी का पोस्टर भी अब रिलीज़ हो चुका है। आपको बता दें कि अपनी दमदार बॉडी की वजह से जाने जाते हैं बॉलीवुड की मशहूर हस्ती जॉन अब्राहम। अब आपको बता दें कि मोस्ट अवेटेड मूवी अटैक की रिलीज डेट के बाद अब रविवार को फिल्म के ट्रेलर की रिलीज डेट का भी उन्होंने ऐलान कर दिया है। इसको लेकर एक्टर ने इंस्टा पर जानकारी शेयर की। जॉन अब्राहम ने अपने इंस्टाग्राम पर अटैक का नया पोस्टर साझा कर बताया कि फिल्म अटैक का ट्रेलर सोमवार यानी कि 7 मार्च को रिलीज होगा। इस पोस्टर को सोशल मीडिया पर उन्होंने शेयर कर लिखा कि पहले अटैक के लिए तैयार हो जाइए, अटैक का ट्रेलर कल आएगा। पोस्टर में आप देख सकते हैं कि अभिनेता वॉर जोन में बुलेट प्रूफ जैकेट पहने हुए हैं और दोनों हाथों में मशीन गन लिए हुए दुश्मन पर हमला कर रहे हैं। आप हमारी स्क्रीन पर वो पोस्टर देख सकते हैं।
दबंग गर्ल सोनाक्षी सिन्हा पर वारंट जारी हो गया है। दरअसल पूरा मामला फ्रॉड से जुड़ा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, आपको बता दें कि दबंग गर्ल सोनाक्षी सिन्हा के खिलाफ 2009 में हुए फ्रॉड मामले में गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। सोनाक्षी सिन्हा पर आरोप है कि उन्होंने एक कार्यक्रम में भाग नहीं लिया, इसके लिए उन्होंने 37 लाख रुपए चार्ज किए थे। अब सोनाक्षी सिन्हा की लिए मुसीबत बढ़ गई है, उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुरादाबाद कोर्ट ने उन्हें अगले महीने इस मामले में उपस्थित होने के लिए कहा है। सोनाक्षी सिन्हा पर चीटिंग, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और विश्वास तोड़ने का आरोप लगा है। दरअसल सोनाक्षी सिन्हा को दिल्ली में एक कार्यक्रम में भाग लेना था, इसके लिए उन्होंने 37 लाख रुपए मांगे थे। प्रमोद शर्मा के अनुसार उन्होंने दिल्ली में एक कार्यक्रम का आयोजन किया था, इसके लिए उन्होंने बतौर मुख्य अतिथि सोनाक्षी सिन्हा को बुलाया था। हालांकि वो कार्यक्रम में नहीं आई। मशहूर हरियाणवी सिंगर सपना चौधरी की तबीयत अचानक बिगड़ गई, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। आपको बता दें कि सपना चौधरी की हालत अचानक से बिगड़ गई। आपको बता दें कि मशहूर हरियाणवी डांसर सपना चौधरी की शनिवार रात को अचानक तबीयत खराब हो गई, जिसके चलते रात 3 बजे उन्हें रीवा के संजय गांधी स्मृति अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में भर्ती कराया गया। आराम मिलने के बाद उन्हें वापस होटल भेज दिया गया। जानकारी के अनुसार सपना चौधरी को पेट में दर्द था, जिसका इलाज चल रहा है। हिजाब विवाद को लेकर अब एक्टर अक्षय कुमार की पत्नी ट्विंकल खन्ना ने ट्वीट किया है। आपको बता दें कि हिजाब विवाद अब तेजी से और ज्यादा तूल पकड़ता जा रहा है। आपको बता दें कि हिजाब विवाद को लेकर जारी विवाद के बीच बॉलीवुड एक्टर अक्षय कुमार की पत्नी ट्विंकल खन्ना ने मजाकिया अंदाज में अपनी राय दी। ट्विंकल का मानना है कि महिलाओं को क्या पहनना चाहिए, इसका चुनाव करने का अधिकार केवल महिलाओं के पास ही होना चाहिए। ट्विंकल ने रविवार को एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि बुर्खा, हिजाब और यहाँ तक कि घूंघट ने किसी न किसी तरह धार्मिक और सांस्कृतिक निर्माण में अपना योगदान दिया है। हालांकि मैं किसी भी तरह के पर्दे की हिमायती नहीं हूँ, लेकिन ये निर्णय केवल महिलाओं को लेना चाहिए कि वो भी बिना किसी दबाव या धमकी के। उन्होंने आगे कहा कि कुछ धार्मिक नेता इस बारे में बात कर रहे हैं कि कैसे एक हिजाब पुरुषों को लुभाने से रोकता है। ये सुनकर मुझे बहुत हंसी आई। इन सभी भाई साहबों को बैठ जाना चाहिए और इसके बजाय स्टैंड अप कॉमेडियंस को बात करने देना चाहिए। बहुत कम पुरुष किसी महिला के सिर को इरोजेंस जोन मानते हैं। क्या आपको पता है कोई डेट नाइट याद है जिसमें आपका पति या आपका प्रेमी कह रहा हो कि वाह तुम्हारा सर आज इतना हॉट दिख रहा है, ओ थैंक यू डार्लिंग, मैं कोशिश करूंगी कि इसे आकार में रखूं और इसकी सुंदरता पर कोई आंच ना आने दूं। बॉलीवुड धमाल में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AB STAR NEWS. नमस्कार।